Hey everyone, welcome back. अगर आप भी इस समय Nokia 2021 स्मार्ट टीवी लेने की प्लानिंग कर रहे हैं तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। एंड तक आप वीडियो को जरूर देखना। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है Nokia 2021 4K tv। फिलहाल मेरे पास जो वेरिएंट है ये 55 इंच का वेरिएंट है। स्क्रीन साइज काफी बड़ी लग रही है, ऑब्वियस सी बात है। वेल, इस टीवी को मैं पिछले एक महीने से यूज कर रहा हूँ एज my primary TV और इस दौरान इस टीवी को मैंने काफी ज्यादा डिटेल में टेस्ट किया है। हालांकि इस टीवी का एक डिटेल इनिशियल रिव्यू वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा, लेकिन जैसा आप सभी को पता है इनिशियली हमें सभी चीजें अच्छी लगती हैं, लेकिन जो प्रॉब्लम्स है ना वो लॉन्ग टर्म यूसेज में पता चलती हैं। तो इसीलिए यहां पर जरूरत थी एक लॉन्ग टर्म रिव्यू की एंड मैं हाजिर हूं। तो आज की इस वीडियो में यहां पर मैं अपना 30 डे का ओवरऑल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा, क्या प्रॉब्लम्स मैंने यहां पर फेस करी हैं, क्या प्रोज एंड कॉन्स मुझे इस टीवी में देखने मिले हैं, और एडिशनली मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स भी बताऊंगा जो कि आपके लिए जानना जरूरी है अगर आप ये टीवी बाय कर रहे हो। तो वीडियो डेफिनेटली यूजफुल होगी, एंड तक जरूर देखना। बाकी अगर मेरा वीडियो सच में यूजफुल है तो वीडियो के लाइक्स और कमेंट्स देखकर आपको पता चल जाएगा, एंड हो सके तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे हमें हेल्प मिलती है और मोटिवेशन भी मिलती है। चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने आप सभी को वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, ये है Nokia 2021 4K smart TV 55 inch के स्क्रीन साइज के साथ, और ये जो टीवी है ये Onkyo स्पीकर्स के साथ आती है। यहाँ पर हमें 49 वॉट की Onkyo स्पीकर्स देखने मिल जाते हैं। नोकिया की और एक टीवी मार्केट में अवेलेबल है जो कि JBL speakers के साथ आती है। उस टीवी में आपको 60 वॉट के JBL speakers मिलते हैं और यहां पर आपको 49 वॉट के Onkyo स्पीकर्स देखने मिलते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, दोनों ही टीवीज ऑलमोस्ट सेम है, बस जो डिफरेंस है वो साउंड आउटपुट और स्पीकर्स के ब्रांड्स का है। बाकी picture quality, performance, operating system, ये सब कुछ आपको सेम देखने मिलता है नोकिया के टीवीज में। वेल, चलिए यहां पर हम बात करते हैं टीवी के पिक्चर एंड ऑडियो की, because किसी भी टीवी के लिए पिक्चर एंड ऑडियो क्वालिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आप सभी को भी यही सजेस्ट करता हूं, अगर आप कोई भी टीवी बाय कर रहे हैं तो आपकी पहली प्रायोरिटी Picture Quality होनी चाहिए, देन ऑडियो क्वालिटी और उसके बाद बाकी सारे फीचर्स। Because आप टीवी बाय कर रहे हो कंटेंट देखने के लिए, अगर टीवी की पिक्चर एंड ऑडियो अच्छी होगी नहीं तो फिर आप बाकी सारे फीचर्स को लेकर करोगे क्या, वो सारे फीचर्स तो स्मार्टफोन में भी मिल जाते हैं। तो इसलिए सबसे पहले यहां पर मैं अपना पूरा ओवरऑल एक्सपीरियंस आपके सामने कुछ सिंपल शब्द में रखने की कोशिश करता हूं, जिससे आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि कैसी इस टीवी की परफॉर्मेंस है। तो देखिए, जब भी मैं इस टीवी में कंटेंट एंजॉय कर रहा था, चाहे वो वेब सीरीज हो, मूवी हो, गेमिंग हो या फिर नॉर्मल पीसी वगैरह कनेक्ट करके टीवी में यूज़ करना हो, कहीं पर भी जो मेरा ध्यान है वो डिस्ट्रैक्ट नहीं हुआ। लाइक जब मैं मूवी देख रहा हूं तो मुझे ऐसा कहीं फील नहीं हुआ कि टीवी में ब्राइटनेस कम है, कलर्स अच्छे नहीं देखने मिल रहे हैं, डायलॉग्स प्रॉपर्ली सुनाई नहीं दे रहे हैं, या फिर जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो प्रॉपर्ली नहीं आ रही है। ऐसा कुछ भी कहीं पर भी फील नहीं हुआ। और पूरी तरीके से जब भी मैं कंटेंट इस टीवी में एंजॉय करता था, मेरा पूरा ध्यान स्टोरी पर रहता था, ना कि टीवी के कमियां गिनने में। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप टीवी ले रहे हैं ना तो ये उसमें ज़रूर होना चाहिए, because कई टीवीज ऐसे होते हैं, लाइक एग्जाम्पल के तौर पर अभी हाल ही में मैंने OnePlus U1S buy करी थी टीवी को टेस्ट करने के लिए, एंड उसको लगभग मैंने वन मंथ तक यूज करा उस टीवी में प्रॉब्लम ये थी कि टीवी में ब्राइटनेस कम थी और जब भी मैं कोई मूवी, कोई वेब सीरीज उस टीवी में प्ले करता था तो मुझे हर बार वो कमी खलती थी और ये चीज़ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। आप टीवी बाय कर रहे हो कंटेंट एंजॉय करने के लिए और जब भी आप टीवी ऑन करो तो कंटेंट छोड़कर आपको लगेगा यार कौन सी टीवी ले ली मैंने, इसमें ब्राइटनेस अच्छी आ रही नहीं है, इसमें कलर्स अच्छे नहीं देखने मिले। तो वन प्लस की टीवी में वही प्रॉब्लम थी। वैसे ज़्यादा इशू तो नहीं था, लेकिन कई कई बार जब आप एच डी आर मूवीज़ देखते हो तो टीवी में टू एटी निट्स की ब्राइटनेस थी उस टीवी में, तो जब मैं एच डी आर मूवीज़ वगैरह देखता था तो जो डार्क शेड्स हैं वो बिल्कुल भी प्रॉपर्ली नहीं दिखाई दे पाते थे। इसके अलावा अगर मैं थोड़ी सी विंडो ओपन कर दूँ तो फिर ज़्यादा लाइट आने की वजह से जो कलर्स हैं वो थोड़े से डल हो जाते थे। तो ये इशू मुझे वन प्लस के टीवी में देखने मिला था और उस टाइम मैंने पॉइंट आउट भी किया था और इस वजह से मैं वन प्लस आपको रिकमेंड भी नहीं करता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर मुझे नोकिया की इस टीवी में नहीं देखने मिला है। और एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा वो है रिफ्लेक्शन हैंडलिंग। यस, इस टीवी में भी आपको रिफ्लेक्शन वगैरह देखने मिलते हैं, लेकिन उतने नहीं जितना आपको मी टीवी 5X में देखने मिलते हैं। मी टीवी 5X को भी मैंने टेस्ट किया है एंड मी टीवी 5X में मुझे सब चीज़ अच्छा लगा, लेकिन रिफ्लेक्शन हैंडलिंग बिल्कुल ख़राब है उसकी। आप अगर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर सामने रख दोगे जो कि लाइट प्रोड्यूस कर रहा है, उसका रिफ्लेक्शन डायरेक्टली आपको टीवी में देखने मिल जाएगा। अब आप ही समझिए अगर रिफ्लेक्शन इतने सारे आएंगे तो आपको कहाँ मजा आने वाला है कॉन्टेंट एंजॉय करने में। यस, इस टीवी में भी रिफ्लेक्शन देखने मिलते हैं, ये साइड में लाइट है, अगर मैं इसको सामने रख दूँ तो आपको रिफ्लेक्शन देखने मिलेगा, लेकिन मी के कंपैरिजन में, वन प्लस के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम देखने मिलता है। तो इन सब चीज़ों को एक अगर आप यूज़ करेंगे, इतने सारे टीवीज को अगर आप यूज़ करेंगे तो समझ में आता है। तो जितने भी टीवीज मैंने अभी तक यूज़ करे हैं उनके कंपैरिजन में इस टीवी की Picture Quality अच्छी है एंड आपको कंटेंट देखने में और सुनने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो ये तो हो गई सिंपल सी एक्सप्लेनेशन आसान भाषा में। अब थोड़ा सा हम डिटेल में डीप डाइव करेंगे और एक एक चीज़ों को पॉइंट आउट करके बाहर निकालेंगे और डिटेल में बात करेंगे। तो शुरू करते हैं डिस्प्ले से। तो इस टीवी में हमें वीए पैनल मिलता है। अब बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि वीए पैनल अच्छा नहीं होता, सिर्फ आईपीएस पैनल्स अच्छे होते हैं। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोनों ही पैनल्स के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं। वीए पैनल भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। इस टीवी की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर हमें वीए पैनल मिलता है विद डीलेड बैकलाइटिंग। 400 निट्स की ब्राइटनेस इस टीवी में दी गई है। अब मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि 400 निट्स काफी ज्यादा है, काफी अच्छी ब्राइटनेस है, लेकिन इस समय इस सेगमेंट में और पचास हजार रुपए के सेगमेंट में जितने भी टीवीज मोस्टली मार्केट में अवेलेबल हैं उनमें आपको मोस्टली 400 निट्स की ही पीक ब्राइटनेस देखने मिलती है। और उस हिसाब से अगर देखा जाए और जो मैंने टीवी को यूज किया है, एक्सपीरियंस करा है, सबको समअप किया जाए तो टीवी की ब्राइटनेस यहाँ पर अच्छी है और कहीं पर भी ब्राइटनेस की जो कमी है वो नहीं महसूस होती है, अनलेस एंड अल्टिल आपने कोई ऐसी टीवी यूज करी हो जिसमें काफी ज्यादा ब्राइटनेस हो तो आपको ऑब्वियसली बात है डिफरेंस देखने मिलेगा। बट यहाँ पर अगर बात करी जाए ओवरऑल ब्राइटनेस की तो ब्राइटनेस इस टीवी की अच्छी है और ब्राइटनेस की कमी नहीं देखने मिलती है। इवन यहाँ पर साइड में एक विंडो है, अगर मैं इसे भी ओपन करके टीवी देखता हूँ तो मुझे जो कलर्स वगैरह हैं वो प्रॉपरली दिखते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। इसके अलावा ब्लैक की बात करी जाए, ब्लैक कलर्स की बात करी जाए, वीए पैनल है, फाइव थाउजेंड एस टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशो दिया गया है। इस टीवी का कॉन्ट्रास्ट रेशो अच्छा है, इस वजह से यहाँ पर जो ब्लैक्स है वो प्रॉपरली आपको डीप ब्लैक्स देखने मिलते हैं और एच डी आर परफॉर्मेंस भी इस टीवी की काफ़ी अच्छी है, काफ़ी मतलब कहूँगा अबाव एवरेज यहाँ पर देखने मिल जाती है परफॉर्मेंस। एंड स्पेशली जब डार्क सीन्स आते हैं, एच डी आर मूवीज़ में तो जो डार्क शेड्स हैं वो भी प्रॉपरली विजिबल होते हैं। तो ये चीज़ मुझे इस टीवी की अच्छी लगी है। कलर रिप्रोडक्शन भी टीवी का अच्छा है। व्यू एंगल की बात करी जाए तो व्यूइंग एंगल में वी ए पैनल थोड़े से पीछे रह जाते हैं। ये इनका ड्रॉप आप कह सकते हो कौन है एक, तो सभी वी ए पैनल में आपको जनरली व्यू एंगल्स अच्छे नहीं देखने मिलते हैं, लेकिन वी ए पैनल के हिसाब से अगर देखा जाए तो इसके व्यू एंगल्स अच्छे हैं। 45 डिग्री तक आपको कोई भी कलर लॉस नहीं देखने मिलेगा। उससे अगर आगे जाओगे और साइड में टीवी बैठ के एंजॉय करना है देन उस केस में आपको आईपीएस पैनल लेना पड़ेगा, बिकॉज उसके बाद जो कलर्स हैं वो थोड़े थोड़े से फेड होना शुरू हो जाते हैं। अपस्केलिंग की बात करी जाए तो H D, full H D काफ़ी अच्छे तरीके से फोर के में अपस्केल हो जाते हैं, लेकिन अगर आप अभी भी standard definition content four K TV में प्ले करना चाहते हैं तो हर टीवी की तरह यहाँ पर भी आपको ओके ओके से परफॉर्मेंस मिलेगी। मैं सजेस्ट करूंगा सेटअप बॉक्स या फिर डीटीएच यूज करना चाहते हो तो बेटर है कि आप एच डी सेटअप बॉक्स पर स्विच कर लो, वो आपके लिए ज़्यादा सही रहेगा। अब ऐसा नहीं कि सब इस टीवी में अच्छा अच्छा है, कुछ बुराइयां नहीं है, जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस टीवी में भी कुछ कमियां हैं, लाइक यहाँ पर अगर ब्राइटनेस थोड़ी सी और अच्छी होती तो अल्टीमेटली एच डी आर परफॉर्मेंस आपको और भी बेहतर देखने मिलता है। कलर्स देख नहीं मिलता है नहीं, सॉरी मिलता था। कलर्स की बात करी जाए तो कलर्स यहाँ पर थोड़े से और अच्छे देखने मिलते हैं, कलर गैमेट यहाँ पर थोड़ा सा और अच्छा देखने मिलता, तो हमें डिफरेंट शेड्स ऑफ कलर्स देखने मिलते हैं इस टीवी में। लेकिन जो भी है यहाँ पर काफ़ी अच्छा है। कुछ कमियां हैं जो कि डेफिनेटली इंप्रूव हो सकती थी, लेकिन ओवरऑल जो टीवी है पिक्चर क्वालिटी के मामले में काफ़ी अच्छी निकल कर आती है और यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि आपको टीवी बिल्कुल भी निराश नहीं करेगी। और एक पॉइंट ऐड करना चाहूँगा, जो स्किन टोन्स है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लगते हैं, और जैसे कि मैंने बताया वन प्लस में थोड़ा सा वो रेडिश टिंट आता था, वो यहाँ पर नहीं देखने मिलता है। चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं इस टीवी के ऑडियो डिपार्टमेंट की। तो यहाँ पर हमें नोकिया के इस टीवी में 49 वॉट के ऑन क्यू पावर्ड स्पीकर्स देखने मिल जाते हैं। डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी यहाँ पर हमें देखने मिल जाता है। और ऑडियो डिपार्टमेंट के मामले में कहूंगा कि यहाँ पर कोई भी कमी आपको नहीं देखने मिलने वाली है। स्पीकर्स इस टीवी के काफी अच्छे हैं, आप ज्यादा वॉल्यूम करते हैं तो भी यहाँ पर आपको डिस्टॉर्शन नहीं फील होता है। ऑडियो जो है वो काफी ज्यादा क्रिस्टल क्लियर सुनाई देती है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें बेस की, जो कि टीवी में जनरली नहीं देखने मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर इस टीवी के जो बेस हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। मतलब अगर मैं कंपेयर करूँ बाकी अदर टीवी से जिनमें आपको 20 और 30 वॉट के स्पीकर्स देखने मिलते हैं, तो उनसे अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पर मिलती है। और आज आप मूवी और एक्शन मूवीज अगर आप देखेंगे तो जो बैकग्राउंड म्यूजिक होता है, जो बैकग्राउंड इफेक्ट होता है, वो भी आपको यहाँ पर फील होने वाला है। तो बेस फ्रिक्वेंसीज भी काफ़ी अच्छे हैं, डायलॉग्स भी काफ़ी क्लियरली सुनाई देते हैं and overall audio is perfect. Audio में कोई कमी निकालना मुश्किल है, ठीक है। हाँ, अगर आपको और भी अच्छा एक्सपीरियंस चाहिए तो डेफिनेटली साउंड बार लेना पड़ेगा। साउंड बार जैसी परफॉर्मेंस तो नहीं है, लेकिन यस बाकी सारे टीवी से जो कि नॉर्मल स्पीकर से ज़्यादा आते हैं उनसे अच्छी ऑडियो क्वालिटी यहाँ पर आपको मिल जाती है। बाकी परफॉर्मेंस की बात करी जाए, ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करी जाए, क्या लैग्स वगैरह देखने मिलते हैं इस टीवी में। देखिए लैग्स की बात करी जाए तो कई कई जगहों पर मैंने लैग्स इस टीवी में नोटिस करे हैं, बट ज़्यादा टीवी हैंग नहीं होती है, ऐसा सिचुएशन नहीं आता है कि टीवी पूरी तरीके से स्टॉप हो जाए फिर रीस्टार्ट होने लग जाए, ऐसा कोई इशू नहीं देखने मिला है। ना ही ऐप्स को मैंने क्रैश होते हुए अभी तक इस टीवी में देखा है पूरे वन मंथ के यूसेज में। तो कहीं कहीं पर टीवी थोड़ा सा लैग होती है। और एक पॉइंट, टीवी की जब फर्स्ट टाइम बूट होती है ना तो इसे लगभग एक मिनट लग जाते हैं पूरा टीवी ऑन होने में और पूरा स्टेबल होने में। 45 सेकंड में टीवी पूरी ऑन हो जाती है, होम स्क्रीन आपको देखने मिल जाएगा, लेकिन पूरा एक मिनट लगता है, उसके बाद जो है टीवी पूरी तरीके से स्टेबल हो जाएगी और उसके बाद आप टीवी यूज़ कर यूज़ कर सकेंगे। तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है बूट होने में, लेकिन बूट होने के बाद टीवी जो है काफ़ी फ्लुएंटली वर्क करती है। इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात करी जाए गेमिंग के मामले में तो ग्राफिक्स यहाँ पर अच्छे मिलते हैं और गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी देखने मिल जाती है। कास्ट की बात करी जाए तो यस, यहाँ पर आप जो है अपने विंडोज़, मैक और आईफोन और अपने एंड्रॉयड फ़ोन्स को भी जो है बड़े आराम से कास्ट कर सकते हो। कास्टिंग में लैग्स देखने मिलने वाले हैं, ये ऑब्वियस है, बट यहाँ पर जो डिवाइसेस हैं वो कास्ट हो सकते हैं। कनेक्टिविटी में कोई इशू नहीं आया है, सब एकदम बढ़िया चल रहा है। फोर के वीडियोज़ बड़े आराम से प्ले हो जाते हैं, फिफ्टीन ट्वेंटी एमबीपीएस का कनेक्शन है, फोर के वीडियोज़ बड़े आराम से आपके प्ले हो जाएंगे। एंड ऑडियो क्वालिटी भी ब्लूटूथ के थ्रू काफ़ी अच्छी देखने मिलती है। इस टीवी में आपको ई आर कोड का भी सपोर्ट मिलता है, जिसको आपको अलग से इनेबल करना होता है। उसके बाद यहाँ पर आप डॉल्बी एटमॉस साउंड बार को भी कनेक्ट कर पाएंगे। एंड यहाँ पर आपको H D M I two point one port भी दिए गए हैं इस टीवी में। तो ये है मेरा पूरा ओवरऑल एक्सपीरियंस तीस दिनों का इस टीवी को लेकर। एंड एज सच मुझे कोई बड़ी मेजर प्रॉब्लम इस टीवी में नहीं देखने मिली है। इवन मुझे ये टीवी काफ़ी अच्छी लग रही है लॉन्ग टर्म यूज़ करने के बाद, एंड एज सच कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं देखने मिला है इस टीवी के अंदर। तो अब यहाँ पर आप सभी का सवाल आएगा कि क्या नोकिया की ये टीवीज बाय करनी चाहिए या फिर नहीं। तो डेफिनेटली दोस्तों आंसर है यस। अगर ये टीवी आपके रिक्वायरमेंट को फुलफिल करती है और आपके बजट में टीवी फिट होती है तो डेफिनेटली आप नोकिया टीवीज को कंसिडर कर सकते हो। मेरे हिसाब से इस समय ये one of the best TVs हैं बजट कैटेगरी में। And picture quality, audio quality, इन सब चीज़ को कंसिडर किया जाए तो मैं नोकिया की टीवी को अपने टॉप फाइव बजट फोर के लिस्ट में नंबर वन पर रखना चाहूँगा। और लास्ट ईयर इसका जो दो हज़ार बीस वाला मॉडल था वो भी मेरे लिस्ट में नंबर वन पर था, और इस साल जो दो हज़ार इक्कीस वाला मॉडल है जो कि अपग्रेड किया गया है ये भी अभी भी मेरे लिस्ट में नंबर वन पर है। यहां पर आप सभी का और एक क्वेश्चन आएगा कि जो Hisense Tornado है वो लेना सही होगा या फिर ये नोकिया की टीवी लेनी चाहिए। देखिए Hisense Tornado को भी मैंने तीन महीने तक यूज किया है एज my primary TV, और टोर्नाडो की Picture Quality और वन सॉरी नोकिया की Picture Quality दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर है, कोई मेजर डिफरेंस नहीं देखने मिलता है। Picture Quality आपको दोनों में सेम मिलेगी, लेकिन हाइसेंस का प्लस पॉइंट ये है कि वहां पर हमें हंड्रेड एंड टू what के JBL speakers मिलते हैं, छह स्पीकर्स का सेटअप दिया गया है। तो ऑडियो के मामले में डेफिनेटली हाइसेंस आपको बहुत ही अच्छी और सिनेमैटिक ऑडियो प्रोवाइड कराने वाला है। एंड इसी वजह से जब मैंने इस टीवी को स्टार्टिंग में यूज़ करना शुरू किया था तो मुझे इस टीवी की ऑडियो उतनी अच्छी नहीं लग रही थी, because मैंने कुछ ही महीने पहले हाइसेंस यूज़ किया था और काफ़ी लंबे समय तक यूज़ करा था, तो मुझे उसकी आदत पड़ चुकी थी। लेकिन इस टीवी की भी ऑडियो अच्छी है, लेकिन अगर आप दोनों को कंपेयर करेंगे तो हाइसेंस में आपको जो बेस है वो थोड़ा सा अच्छा मिलेगा, लाउडनेस थोड़ी सी ज़्यादा मिलेगी और उस टीवी में आपको साउंड बार की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो ऑडियो के मामले में हाईसेंस थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन निकल कर आता है, लेकिन वहाँ पर हमें एंड्रॉयड 9 मिलता है। एंड्रॉयड 9 में यानी हाईसेंस में एंड्रॉयड 9 मिलता है। एंड्रॉयड 9 में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन अगर आपको लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए देन आपको नोकिया लेना चाहिए, बिकॉज नोकिया में एंड्रॉयड 11 मिलता है। वैसे एंड्रॉयड 9 में भी आपको सारे ऐप्स का सपोर्ट मिलता है, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस हाईसेंस में कमी क्या क्या है वो बता देता हूँ। हाईसेंस में कमी है एंड्रॉयड 9 और ई आर्क पोर्ट वहाँ पर आपको नहीं मिलता है, जिस वजह से अगर आपको डॉल्बी एटमॉस वाला साउंड बार कनेक्ट करना है तो आप नहीं कनेक्ट कर पाएंगे। इसके अलावा वहाँ पर जो प्रोसेसर है वो थोड़ा सा ओल्ड हो चुका है, बट परफॉर्मेंस आपको अच्छी देखने मिलती है। ग्राफिक प्रोसेसर भी आपको उतना अच्छा नहीं देखने मिलता है जितना आपको यहाँ पर वन प्लस में, सॉरी वन प्लस का नाम क्यों आ रहा है, नोकिया में देखने मिलता है। तो पिक्चर एंड ऑडियो अगर आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके लिए एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम लेटेस्ट होना ये सब ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, और आप अच्छी ऑडियो क्वालिटी चाहते हो काफ़ी लाउड, और आप साउंड बार भी नहीं लेने वाले हो फ्यूचर में, देन डेफिनेटली आपको Hisense Tornado कंसिडर करना चाहिए, वो आपको आपके लिए ज़्यादा अच्छा ऑप्शन रहेगा। वही दूसरी तरफ अगर आप चाहते हो कि आपकी टीवी में लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम भी हो और अपने टीवी में थोड़ी बहुत एक्सटर्नल गेमिंग भी करना चाहते हो और आप अपने टीवी में डॉल्बी एटमॉस वाले साउंड बार भी कनेक्ट करना चाहते हो और मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके पास कंसोल है P S five, P S four और आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस में गेमिंग करना चाहते हो तो इसमें H D M I two point one port दिया गया है, आप इसे कंसिडर कर सकते हो। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। मेरे हिसाब से Hisense Tornado and Nokia TV दोनों ही अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं, डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उस हिसाब से आप दोनों टीवीज को चूज कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल रहा होगा। हाँ, सर्विस की भी बात कर लेते हैं कि नोकिया की आफ्टर सेल सर्विस कैसी है। देखिए, जो नोकिया की टीवीज हैं ये फ्लिपकार्ट ही मैन्युफैक्चर कराता है, फ्लिपकार्ट ही टीवीज को सेल करता है और फ्लिपकार्ट ही इनकी आफ्टर सेल सर्विस प्रोवाइड कराता है, बिकॉज नोकिया एंड फ्लिपकार्ट ने यहाँ पर पार्टनरशिप करी है। लेकिन इसका ऐसा मतलब नहीं है कि टीवी की क्वालिटी अच्छी नहीं है, क्वालिटी डेफिनेटली अच्छी है टीवी की। सर्विस की बात करते हैं तो देखिए, नोकिया की जो सर्विस है, सॉरी फ्लिपकार्ट की जो सर्विस है वो स्टार्टिंग में उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, काफ़ी इश्यूज आ रहे थे, लेकिन अब जो प्रॉब्लम्स हैं, नेगेटिव रिव्यूज़ हैं सर्विस को लेकर, वो थोड़े कम हो चुके हैं। तो सर्विस की अगर बात करी जाए तो इनकी सर्विस टायर वन और टायर टू सिटीज़, यानी जो वेल डेवलप्ड सिटीज़ हैं, वेल कनेक्टेड सिटीज़ हैं, उनमें उन सिटीज़ में सर्विस आपको अच्छी मिल जाएगी। लेकिन अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं जो कि वेल कनेक्टेड नहीं है सिटीज़ से, तो उस केस में आपको सर्विस में प्रॉब्लम हो सकती है। और रही बात यहाँ पर सर्विस की क्वालिटी की, तो आपको हर ब्रांड में कुछ नेगेटिव और कुछ पॉजिटिव रिव्यूज़ देखने मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर सर्विस यहाँ पर इनकी थोड़ी सी इंप्रूव हुई है और मैं रिकमेंड करूँगा सिटीज़ वगैरह में रहते हैं देन आप बिंदास बाय कर सकते हैं। लेकिन अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं देन उस केस में मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जो है सैमसंग, सोनी या फिर एल जी कंसिडर कीजिए, बिकॉज उनका सर्विस नेटवर्क काफी अच्छा है और वो आपको डायरेक्ट सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। तो आई होप यहाँ पर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। अगर मैंने कोई पॉइंट मिस कर दिया है या फिर आपको कोई सवाल है, आप डायरेक्टली मुझे कमेंट करके नीचे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में। और अगर आप डायरेक्टली मुझसे बात करना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। टीवी की बाइंग लिंक्स मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल रहा होगा। मैंने ऑनेस्टली जो चीज़ें थी वो आपको बता दी हैं। आ, बस मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।